गर्मियों का मुसम होने वाला एक हतम और आने वाली है बारिश और बारिश यानि की सफारी यानि की जंगल सफारी जी आप बिल्कुल सही बारिश के मुसम में अगर जंगल सफारी नहीं किया तो बारिश के मुसम का मजा ही नहीं लिया आप है तो आप प्लान कीजिए जल्ली जी यहां बिल्कुल सही सुना आपने ये टाटा सफारी एकजेट प्लस डीजल आज आपके लेके आया हूँ कितना ही लंबा सफर तै कर लीजिए भाईया कोई बजट का टेंशन नहीं कि गाड़ी मेरी डीजल है और एकजेट प्लस मॉडल है सफारी करते करते भाईया गाड़ी का सणरूफ से निकल के एक एक शेर का और पूरे जंगल का मज़ा लीजे जितने जानवर है गाड़ी के अंदर बेटके ही सणरूफ से देख सकते हैं गाड़ी तो आप मेरी देखे रहे हैं 2021 मॉडल सिर्फ 16,000 किलोमेटर चली हुई गाड़ी जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने 16,000 चली हुई गाड़ी लेके आएक जेट प्लस मॉडल और गाड़ी चली हुई 16,000 किलोमेटर जी हाँ गाड़ी को फ्रंट से देखेंगे तो प्रजेक्टर लेंब से लेके डे टाइम रणिंग लाइट, फॉग लेंब सभी कुछ मिलने वाला है ग्राउंड क्लेरस तो आप देखी रहे हैं, गाड़ी कितनी हाइटेड है, क्योंकि सफारी तो जब से लाउंच हुई थी, जब से इसका एक अनोकाई क्रेज है इसलिए कंपनी ने कंटीनू करते हैं, टाटा की सफारी का वापस से रिलाउंच किया है और गाड़ी को आप देखेंगे, यह सेवन सीटर में है, और इस बार बहुत ही परफेक्ट है प्रीमियम लुक भी आने वाला है, प्रीमियम फील भी आने वाला है, और ओफ रोडिंग की तो क्या बात है गाड़ी की कंडिशन तो आप देखें रहे हैं, मेरी भाईया, बिल्कुल मिंट कंडिशन में है 16,000 चलिए गाड़ी में कुछ भी नहीं बिगड़ता है, बास, दमदार चलाईए 2,5,000,000 किलोमेटर तक आईए गाड़ी को देखते हैं, पीछे से भी, पीछे से भी मेरी गाड़ी बिल्कुल शानदार और मिंट कंडिशन में है पीछे आपको फीचर्स क्या-क्या मिलने वाले हैं, रिवर्स कैमरा भी मिलेगा, पार्किंग सेंसर भी मिलेंगे रिफॉगर भी मिलेगा, ऊपर शाफिक अंटिना भी मिलेगा और वहीं मिलेगा स्पाइलर और जंगल में अगर शेर ना मिले भाईया तो दो-तिन शेर तो हम साथ भी लेके चल रहे हैं जी हाँ, स्पेशल एडिशन के अंदर इसके अंदर आप देखेंगे, एक तो काजी रंगा एडिशन में आता है और यह एकजेट प्लस में भी यहाँ देखेंगे तीन शेर है, पूरी फैमिली है तो बस पूरी फैमिली भी साथ भी लेके चल रहे भाईया सफारी के अंदर, आएए गाड़ी को देखते हैं लेट साइट प्रोफाइल से, लेट से भी हमारी गाड़ी बहुत ही शांदर और मिंट कंडिशन में है और यह जो सफारी है, माइलेज के लिए तो भाईया कोई टेंशन नहीं लेना है पंदरा से लेके सतरा तक का माइलेज हाईवे को पर आराम से निकालेगी तो चलिए भाईया गाड़ी तो अल्टिमिंट कंडिशन में अब बताता हूं इसके अंदर के मज़े कि सफारी में भी क्या मज़ा आने वाले हैं और प्रीमियम में क्या मिलने वाला है तो चलिए शांदर सफारी के अंदर आए गए बिलकुल नया अवतार के साथ जो नई वाली सफारी है यह हम आपके लिए लेके आएं 2021 की गाड़ी में भाईया मैंने जिसा बोला था कि पूरा मज़ा लेना है सबसे में अट्रेक्शन इस गाड़ी का जो है वो है इसका वाइट सा पैनारोमिक संरूफ जैसा कि आप देख रहे हैं बारिश का मोसम हो तो सिफ कटन पीछे कीजिए और वाकई में कुछ ठंडी हमाओं का मज़ा लेना और सफारी का मज़ा लेना हो तो यह बड़ा सा संरूफ तो है ही आईए देखनें गाड़ी को अंदर से क्योंकि यह हमारा एक जेट प्लस मॉडल है तो सभी कुछ मिलने वाला है सबसे पहले बताऊंगा ओफ रोडिंग और सफारी करने के लिए यह शांदार से तिन ड्राविंग मोड दिये हुए है बारिश के लिए भी दिया हुआ है रफ रोड के लिए और स्मूथ के लिए हुआ यानि कि हाइवे के लिए यहीं आप देखेंगे ट्रेक्शन कंट्रोल भी दिखेगा यहीं आप देखेंगे हिल डिसल कंट्रोल भी मिलने वाला है और यह शांदार सा बड़ा सा प्लेयर बाई JBL Harman का जिसके अंदर 7.1 विट वूफर, स्पीकर, सराउंडिंग साउंड, डॉल भी डिजिलल स्टीरियो मिल रहा है सभी दूसरे ओप्शन्स भी आप देख रहे हैं जानो बलेक के अंदर यह पावर प्रफॉमेंस के लिए है यह वहीं माइलेज के लिए अच्छा सा मिलने वाला है इस अगर एकोनोमी मोड को दबाएंगे तो आपको शांदार एवरिज मिलने वाला है वहीं बाकी सब फैदर टच वन टच एसी ऑपरिशन्स मिल रहे है सबसे में इस गाड़ी की कि इसका गैर बॉक्स जो है यह सिक्स स्पीड मैनुवल गैर बॉक्स है जिससे गाड़ी का परफॉमेंस और माइलेज दोनों बहुत शांदार मिलने वाला जिस पर दो अडल्ट आराम से बैठेंगे और तीन बच्चे आराम से बैठ सकते हैं चलिए चलते हैं पीछे पीछे तो क्योंकि इस गाड़ी को देखना बनता है यह बहुत कि इतनी बड़ी गाड़ी में थर्ड रो तक एसी का परफॉमेंस क्या रहेगा कमफट क्या मिलने वाली है तो चलिए हम आ चुके हैं सेकंड रो के अंदर अब सेकंड रो में जो कमफट में आपको बता रहा हूं देखेंगे यहीं देखेंगे रिडिंग लाइट से अब गाड़ी की सेफटी के अगर बात करता हूं तो भाईया गाड़ी के अंदर मिलने वाले हर पिलर पे आगे से लेके पीछे तक एयर बैक जिसा कि आप यहां भी देख सकते हैं यहां भी देख सकते हैं दोनों सीट्स में भी मिलन और यहां जाए तो टाटा की गाड़ीया ग्लोबल इंके में 5 Star रेटिंग गाड़ीया होती है चले गाड़ी को अंदर से भी देख लिया फीचर भी देख लिया है अब गाड़ी की बात करते हैं तो अब मैं आपको बताता हूँ कि गाड़ी जो मेरी है यह डिजल गाड़ी प्राइस के अगर हम बात करते हैं, तो नई गाड़ी का कुछ प्राइस है, 27,30,000 रुपे, जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, 27,30,000 रुपे, BS6 इस गाड़ी का प्राइस है, लेकिन यह मैं गाड़ी आपको देने वाला हूँ, पूरे के पूरे 6,00,000 रुपे कम में, जी देखा था, हैरियर का बनाया था, हैरियर मेरी गाड़ी बिग चुकी है, तो भाइए, ये गाड़ी भी न बिग जाए, कहीं देर ना हो जाए, तो स्क्रीन में दियो हुए, किसी भी नंबर पर फोन करें, और गाड़ी की बाकी की डिटेल्स, फाइनेंस रिलेटेड, जो भ बस इसी बात पर एक लाइक तो बनता है, यार बोस, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक जरूर करें, शेर भी जरूर करें, जल मुलाकात होगी, ऐसी शांदार गाड़ी के साथ, नेक्स वीडियो में